नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, Manoj comics में शार्क सीरीज की इस अगली कॉमिक्स को हम शुरू करते हैं, जिसका नाम है Begunaah. आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ जो कि कुछ इस तरह का है। ओके, नहीं, ये झूठ है, मैंने अखिलेचा का खून नहीं किया है। बड़ी माँ, छोटी माँ, मेरी बात का यकीन कीजिए, मैं अपने अनुज का कातिल नहीं हूँ। आप ही कुछ बोलिए जलगुरु, क्या मैं इतना गिरा हुआ हूँ कि जलधार की राजगद्दी के लालच में अपने अनुज के प्राण लूंगा? चुप क्यों खड़े हैं आप सब? कोई कुछ बोलता क्यों नहीं? मैं बेगुनाह हूँ, बेगुनाह। दूसरे शार्क का रक्त रंजित शव बाहों में समेटे उसका रहस्य जानने को तड़प रहा था शार्क। मुझे फौरन ज्वालामुखी गुफा ले चलो स्पार्क, अब माँ ही शायद बता पाए इस दूसरे शार्क का रहस्य। अपनी प्रिय सवारी स्पार्क पर सवार हो चल पड़ा शार्क। क्या जानता था बेचारा कि दूसरे शार्क का रहस्य उसके दिलो दिमाग पर किस तरह बिजली बनकर गिरने वाला था। हुंकार की मौत के बाद अब जलधार नगरी का समस्त भार मेरे कंधों पर आ पड़ा है। मुझे इससे मुक्ति पाने के लिए शीघ्र अतिशीघ्र पिताश्री को खोजना होगा। तेजी से जल टापू से दूर चला जा रहा शार्क यदि एक बार पीछे मुड़कर देख लेता तो उठ जाते तमाम रहस्यों से पर्दे। रहस्य को और गहरा कर रही थी जल ऋषि जारका की मौजूदगी। शार्क तो गया दूसरे शार्क को लेकर, अब मुझे चलनी है अपनी अगली चाल। शार्क स्वप्न में भी ये नहीं सोच सकता कि दूसरे शार्क को मरवाने के पीछे मेरा ही दिमाग काम कर रहा था। जब शार्क को पता चलेगा कि दूसरा शार्क कौन है तो मारे पश्चाताप के अपने सिर के बाल नोच लेगा वो। कुछ ही पलों में हुंकार के लाश लिए जल टापू से दूर जा रहे थे जल ऋषि जारका। इधर ज्वालामुखी पर्वत स्थित गुफा में, व्यर्थ चिंता ना कीजिए रानी जगीता, बच्चा है वो, कहीं सैर करने निकल गया होगा। बच्चा है तभी तो चिंता हो रही है मुझे, आखिर माँ हूं ना उसकी, अपनी ममता को कैसे समझाऊं। इस समय वैसे भी चारों ओर दुश्मन हम पर घात लगाए बैठा है, हुंकार के सैनिक चारों ओर हमें ढूंढ रहे हैं। ऐसे में यदि अखिलेचा दुश्मन के हाथों पड़ गया तो गजब हो जाएगा। शार्क भी यहाँ नहीं है। इसी पल गुफा के द्वार की ओर ठहर सी गई राजगुरु पार्वती की नजरें। शार्क आ गया। सचमुच स्पार्क पर सवार गुफा में प्रवेश करना शार्क, सचमुच स्पार्क पर सवार गुफा में प्रवेश करने वाला शार्क ही था।
सार्क को सही सलामत देख रानी जगीता के मस्तिष्क में मंडराए थे ढेर सारे सवाल। सार्क जीवित है या सचमुच मर चुका है? प्रश्नों की नाव में सवार रहस्यों की लहरों पर हिचकोले खा रहे थे राजगुरु पार्वती भी। ये दूसरा सार्क कौन है? यही सवाल तो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। क्या मुझसे पहले जलधार नगरी में कोई दूसरा सार्क था? नहीं, इस संपूर्ण ब्रह्मांड में दूसरा कोई सार्क नहीं है। तो फिर ये कौन है जो एकाएक फरिश्ता सा बनकर आया मेरी जिंदगी में? ये ये सब क्या है सार्क? जवाब में सार्क ने कह सुनाई जल टापू पर घटी सारी कहानी। तो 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 क्या सचमुच हुंकार मारा गया? हाँ छोटी माँ, लेकिन आप इस तरह चौंके क्यों? न, नहीं, कुछ नहीं, बस यूं ही। बौखला सी गई थी रानी जगीता सार्क का ये कटार सा पैना सवाल सुनकर। काश हमारी खुशी में अखिलेचा भी शामिल होता तो कितना अच्छा होता ना सार्क बेटे। अखिलेचा? हाँ सार्क बेटे, ना जाने कहाँ चला गया है वो, कहीं किसी विपत्ति में ना फंस जाए वो मासूम। सार्क के रहते अखिलेचा पर कोई विपत्ति नहीं आएगी माँ। जब तक मैं अखिलेचा को खोज कर ना ले आऊं, दूसरे सार्क की लाश इसी गुफा में सुरक्षित रहेगी। फिर एक साथ वापस जलधार नगरी की ओर प्रस्थान करेंगे हम। स्पार्क पर सवार हो चल पड़ा सार्क। जब तक पिताश्री को नहीं खोज लूंगा तब तक जलधार नगरी की बागडोर जल ऋषि की देखरेख में बड़ी माँ के हाथों में रहेगी। किंतु अखिलेचा एकाएक कहाँ चला गया? कहीं अखिलेचा किसी दैत्यकार जलजीव का शिकार बन गया होगा तो छोटी माँ को कैसे मुंह दिखाऊंगा मैं? रानी जगीता के मस्तिष्क में हिलोरे मार रहा था सस्पेंस। ये दूसरा सार्क एकाएक कहाँ से आ गया? यदि ये बीच में ना आया होता तो हुंकार के हाथों मर गया होता सार्क, और इसके पश्चात इसके पश्चात जलधार नगरी का ताज सिर्फ मेरे बेटे अखिलेचा के सिर पर होता। इधर हुंकार की लाश लिए घोंगा महल पहुंचे जल ऋषि जारका। राक्षस राज घोंगा, जरा बाहर निकल कर देखिए तो किसे लेकर आया हूं मैं। इंतजार करो। अगले क्षण महल से बाहर निकला था साक्षात भयानकता का रूप। कौन हो तुम? शक्ल से तो किसी मेढक की बिरादरी लगते हो। नाम है मेरा जल ऋषि जारका और ये सौ है हुंकार का।
सागर की लहरों में कौन ऐसा माई का लाल पैदा हो गया जिसने हुंकार का वध किया है? सार्क है उसका नाम। सार्क सागर के किस कोने में पाया जाता है वो? किसी लोमड़ सा मुस्कुराया ये रहस्य का पुतला। इतनी आसानी से हुंकार के हत्यारे का पता नहीं बताऊंगा घोंगा, मुझे इसकी कीमत चाहिए। घोंगा के प्राणों को छोड़कर कुछ भी मांग ले जल ऋषि, सब कुछ मिलेगा। मुझे टाडो की तलवार चाहिए। किसी बिच्छू कांटे सा उछला था वो। टाडो की तलवार क्यों मांगी तूने ऐसी वस्तु जिसे मैं दे नहीं सकता? क्यों चाहिए तुझे टाडो की तलवार? उस तलवार पर आज भी किसी का रक्त लगा है घोंघा, और वो रक्त मेरे अपनों का है जिसने मेरे अपनों के रक्त से उस तलवार को रंगा है। उसी के खून से एक बार फिर उस तलवार की प्यास बुझाऊंगा मैं। क-, क-, कहीं तुम व्यर्थ अपने दिमाग को कष्ट मत दो घोंघा, मेरी शर्त मंजूर है या नहीं? मैं तुम्हें टाडो की तलवार दूंगा जारका, किंतु सार्क मुझे कहाँ मिलेगा? सार्क खुद तुम्हारे पास चलकर आएगा घोंघा, बस तुम्हें वो सब करना है जो मैं तुम्हें बता रहा हूँ। थोड़ी देर पश्चात घोंघा महल से वापस लौट रहे जार, जल ऋषि जारका। याद रखना घोंघा, इधर सार्क की लाश गिरेगी और उधर तुम टाडो की तलवार मुझे सौंप दोगे। किंतु घोंघा तो बस घोंघा ही था। <laughs> चिंता ना कर जारका, इधर सार्क की लाश गिरेगी, उधर टाडो की तलवार से तुम्हारा सिर कटेगा। इधर अकेलेचा की तलाश में सागर की गहराइयां नाप रहा था सार्क। उधर चलो स्पार्क, शायद वहां हो मेरा प्यारा भाई। बिजली की गति से ऊपर लपकी स्पार्क। अकिलेचा, कहाँ हो तुम? किंतु यहाँ भी निराश हाथ लगी सार्क को। कहाँ चला गया अकिलेचा? सागर का कोना कोना तो छान मारा मैंने, अब लौट भी आ पगले। किंतु अकिलेचा वहां होता तो सुनता ना सार्क की आवाज, ना समझ पाता अपनी माँ की तड़प। मेरा दिल बहुत घबरा रहा है दीदी, ना जाने क्यों बुरे ख्याल मन में आ रहे हैं। मेरा पुत्र कहीं किसी जलजीव का शिकार। बस इसके आगे कुछ न कहना, सुन ना सकूंगी मैं अकिलेचा के बारे में ऐसी बात। अरे इसे देख, ये भी तो किसी माँ का लाल होगा ना, जो सार को बचाने के लिए खुद अपने प्राणों की बलि देकर मौत की नींद सो रहा है। इसकी माँ भी कितना तड़प रही होगी इसके बिना। जरा सोच, उस माँ के दिल पर क्या बीतेगी जब उसे ये लाश सौंपी जाएगी। और फिर सार्क गया तो है अकिलेचा को खोजने। सार्क सागर का चप्पा चप्पा तलाश कर लिया स्पार्क, अब उन चट्टानों के पीछे खोजना बाकी रह गया है। चट्टानों के पीछे पहुंचकर एक बार फिर उछल पड़ा सार्क। खतरा!
राजनगर स्थित गीता देवी मेंटल हॉस्पिटल, जहाँ आकर रुकी ये पुलिस जीप। पुलिस जीप से नीचे उतरने वाला था इंस्पेक्टर वांगले। लोमड़ी लोमड़ी सा चलाक, चीते सा चपल और शेर सा जिगर रखने वाला इंस्पेक्टर वागले। इतने दिनों बाद हो सकता है कि उसकी हालत में कुछ सुधार आया हो। कुछ ही पलों में मानसिक रूप से अस्वस्थ रोगियों को रखने वाले इस विशेष सेल के सामने खड़ा था वो। मैं सच कहता हूँ टोपी वाले पुलिस जी, एक दिन मेरी मानसी ज़रूर वापस आएगी, वो ज़रूर वापस आएगी। बस जब देखो इसके होठों पर यही एक लाइन होती है, मेरी मानसी ज़रूर आएगी। ये मेरे जीवन का सबसे अनोखा मरीज है इंस्पेक्टर वागले, मैं इसे ले जाना चाहता हूँ डॉक्टर। इसकी हालत ऐसी नहीं है इंस्पेक्टर वागले कि इसे कहीं ले जाया जा सके, लेकिन इसे कहीं ले जाना बहुत आवश्यक है डॉक्टर, प्लीज़। ठीक है, तुम्हें इसे ले जाने की आज्ञा दे देता हूँ, लेकिन यदि इसके साथ कुछ हुआ तो इसके जिम्मेदार तुम स्वयं होगे। मंजूर है। कुछ ही पलों में प्रताप को लिए चला जा रहा था इंस्पेक्टर वागले। सच बताइए टोपी वाले पुलिस जी, मेरी मानसी जरूर आएगी ना? बिल्कुल आएगी प्रताप। आएगी क्या, आ ही चुकी है। अब यही तो पता करना है कि समुद्र से निकली वो औरत सचमुच इसकी मानसी है या नहीं। राजनगर राजनगर सिटी हॉस्पिटल में हड़कंप मच गया। मैं पूछता हूँ, इतनी बड़ी लापरवाही हुई कैसे? हमने उसे रोकने की बहुत कोशिश की सर, किंतु वो रुकी नहीं। पुलिस को फ़ोन करो, यदि उसे कुछ हो गया तो मैं इंस्पेक्टर वागले को क्या जवाब दूंगा। किंतु फ़ोन करने की आवश्यकता नहीं पड़ी। इंस्पेक्टर वागले खुद सिटी हॉस्पिटल पहुंच चुका था। ये भीड़ कैसी है यहाँ? वो वो देखिए सर जी। इंस्पेक्टर वागले। एक बार में मानसी की हालत देख इंस्पेक्टर वागले के पैरों तले जमीन खिसकती नजर आई। ओ my God, Mansi किसी भी पल नीचे गिर सकती है। हवलदार, फौरन जाल मंगाकर नीचे फैला दो, मुझे मानसी जीवित चाहिए। Yes sir. संकट के समय वाकई फुर्ती देखने लायक थी इंस्पेक्टर वागले की। लिफ्ट को भी अभी खराब होना था। कुछ ही पलों में सबसे ऊपरी मंजिल पर था इंस्पेक्टर वागले। रुक जाओ मानसी, आगे मत बढ़ना, एक इंच, इंच भी नहीं। किसी झील से गहराई से निकला था जैसे मानसी का कंपकपाता स्वर। क, क, कैसे इंस्पेक्टर साहब, मेरे पैरों में अजीब सी सिहरन हो रही है।
अपनी जगह खड़ी रहना मानसी, मैं तुम तक पहुंच रहा हूँ। मैं जीना चाहती हूँ इंस्पेक्टर साहब, मैं जीना चाहता हूँ, किंतु मेरे पैर मुझे आगे की ओर धकेल रहे हैं। मैं अपने आप को रोक नहीं पा रही हूँ। जल्दी से मेरा हाथ थाम लो मानसी, फिर कोई ताकत तुम्हें नीचे नहीं गिरा सकती। मानसी का कपकपाता हाथ एक बारगी में इंस्पेक्टर बागले के हाथ में आया और अगले ही पल, आ, मुझे माफ करना बेटे। हालत में अटकी रह गई हर किसी की सांसें। किंतु अभी मानसी के जीवन में शेष शेष भी और भी शेष किंतु अभी मानसी के जीवन में और भी सांसें शेष थी। धप। शुक्र है सही समय पर जाल आ गया, वरना आज मानसी की हड्डियां बिखरी पड़ी होती। लगभग झंझोड़ कर रख डाला था उसने उसे। मानसी, तुम जिंदा हो, मुझे मालूम था तुम एक दिन वापस आओगी। मुझे छूने की हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी? आखिर कौन हो तुम? प्रताप को काटो तो खून नहीं। म, मैं तुम्हारा पति हूँ मानसी, मुझे नहीं पहचाना? अपने पति को नहीं पहचाना? झूठ बोल रहे हो तुम, तुम मेरे पति नहीं हो। प्रताप की हालत किसी लूटे पीटे कुंवारी सी थी। प्रताप की हालत किसी लूटे पीटे जुआरी सी थी। इंस्पेक्टर साहब, ये मेरी मानसी है। मैं विधाता की सौगंध खाकर कहता हूँ, मैं इसे लोगों में पहचान सकता हूँ। ये मेरी मानसी है। इस कहानी को यहीं समाप्त करते हैं। इसके आगे कहानी पढ़ेंगे इसके पार्ट टू में। तो मिलते हैं इसके दूसरे पार्ट में, तब तक के लिए बाय। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना और मेरे दूसरे नए चैनल हिंदी स्टोरी पिटारा को ज़रूर से सब्सक्राइब कर देना, जिस पर मैं मैं रियल स्टोरी की जो भी जनरल कॉमिक्सें हैं उनको अपलोड करता हूँ। और जो चित्रकथाएँ हैं, अमर चित्रकथा है और राज चित्रकथा के जो कॉमिक्सें हैं और भी जो कॉमिक्स हैं और अलग-अलग पब्लिकेशन की, उन सभी को मैं अपने इस नए यूट्यूब चैनल पर अपलोड करूंगा, जो कि रियल स्टोरी होंगी। Okay, thanks for watching my videos. और जा कर के हमारे उस नए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करो और उसके वीडियोज़ भी ज़रूर से देखो।